हेलो दोस्तों हिंदी की बिंदी चैनल में आप सभी का स्वागत है तो दोस्तों आज के इस वीडियो में आप सभी के लिए BPSC TRE 3.0 से TGT SST का कट आफ में लेकर रही हूँ तो कल आप सभी का 9 to 10 का पेपर हुआ था BPSC का तो ऐसे में सभी के गुशन्स आ रहे थे कि हम कट आफ के उपर वीडियो बनाएं तो आज का वीडियो इसी कट आफ पर आधारित है कि क्या कट आफ रहेगी तो कल के पेपर के बाद आपने टियारी 1 दिया टियारी 2 भी दिया है इसके बाद ये टियारी 3 का एक्जाम था अब यहां पर कट आफ को लेके सभी को चिंता हो जाती है पेपर के बाद की कट आफ क्या जाएगी तो चलिए आज के वीडियो में इसी पर बात करेंगे कि क्य क्या जाएगी यहां पर ये to ae終el का है शोचल की कट-off क्या जाने वाली है Hindi का कट-off मैंनें आप सभी כो बता दिया है तो वह अपको मेरी चैनल पे मिल जाएंगा तो आप उसको विजट कर लेजिएगा कि Hindi का कॉट-off क्या रहने वाला है और यहां अस टी वाले भी मुझे comment कर सकते हैं कि उनके marks जो है कितने बन रही है category wise मुझे अपने marks comment जरूर करीगा तो चलिए cut off की बात कर लेते हैं तो सबसे मेले बात करते हैं unreserved category की या नहीं general category की तो general category की जो cut off जाने वाली है तो यह 73 से लेके 77 के बीच में जाएगी, वहीं पे female category की बात कर लें, तो यह 70 से लेके 73 के बीच इनकी cutoff जाएगी, अब बात करते हैं BC की, तो BC की जो male category की cutoff जाने वाली है, वह 70 से 75 के बीच में जाएगी, वहीं पे female category की बात करें, तो 70 से 73 के बीच में जाएगी, इन में ज वहीं पर फीमेल की बात करें तो 63 से लेके 68 के बीच में रहने वाली है SC की बात करें तो ये 60 से 65 के बीच में रहेगी वहीं पर ST की बात करें तो ये 58 से लेके 63 के बीच में कट ओफ रहने वाली है चले वहीं पे बात कर लेते हैं SC केटेगरी की तो इनकी बारे में आपको बता दी है कि 58-63 के बीच रहेगी वहीं पे बात करते हैं SC केटेगरी की तो इनकी 57-62 के बीच कट आफ रहने वाली है और फीमेल की बात कर लेते हैं 55-60 के बीच इनकी कट आफ रहेगी अब बात करते हैं other category में कट आफ क्या रहने वाली है तो यह other category की बात कर लेते हैं 55-60 के बीच रहने वाला है या 1-2% कम यह जादा रहेगा तो यह मेरे पास SSD की कट आफ है BPSC TRE 9-10 की ठीक है नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट कट आफ के उपर हम बात करेंगे तो आज का वीडियो सभी को अच्छा लगा होगा तो चैनल को लाइक शिर और सब्सक्राइब कर देजिएगा और आपके कोई डाउट्स हो या आपको माक्स अपने अपने मुझे कमेंड जरूर कर दीजिएगा दन्यवाद